Hello students, welcome to my channel NCRT expert हम आज कर रहे हैं क्लास 7th मैज का चैप्टर नमबर 13 Exponents and Powers आज हम करेंगे ट्राइज त्राइज ओन पेज नमबर 256 Put into another form using A raise to power M multiply B raise to power M is equal to A B raise to power M First part है इसका 4 raise to power 3 into 2 raise to power 3 यहां पे हमारा law of exponent यूज हो रहा है multiplying powers with same exponents यहां पर base 4 है यहां पर base 2 है लेकिन exponent कह सकते हैं या power कह सकते हैं वो हमारी same है दोनों में 3-3 है ठीक है तो यहां पे हमने क्या करना है powers को ध्यान रखना है कि यहां पे powers same है और base अलग-अलग है 4 raise to power 3 इसको हम क्या लिख सकते हैं 4 को हम 3 बार लिख सकते हैं multiply करके 2 की power 3 है तो 2 को भी हम 3 बार time लिखते हैं ठीक है 4 इसमें से ले लेंगे और 2 इसमें से लेंगे ठीक है इस तरह से हमारे 3 pair बन जाएंगे 4 into 2 4 into 2 और 4 into 2 ठीक है यह हो जाएगा 8 into 8 into 8 तो यह जाएगा 8 raise to power 3 2 raise to power 5 into B raise to power 5 2 यहाँ पे 5 बार है B भी यहाँ पे 5 बार है तो हम 2 को हम 5 बार लिख देंगे B को भी हम 5 बार लिख देंगे अब हम यहाँ से 2 को और यहाँ से B को 5 हम यहाँ पे pair बना देंगे 2 into B 2 into B इस तरह से हमारे 5 pair बन जाएगे अब हम इसको लिख देंगे 2B multiply करते जाएंगे सारों को और 2B यहाँ पे हम 5 बार लिख देंगे ठीक है तो हम इसको क्या लिख सकते हैं 2B raised to power 5 C part A square into T square ठीक है A यहाँ पे दो बार है A into A T भी दो बार है T into T A और T को एक के उठा लेंगे इसमें से A into T A into T A T into A T या जाएगा A T का square या A T raised to power 2 4th 5 raised to power 6 into minus 2 raised to power 6 5 यहाँ पे 6 बार है 6 बार लिख देंगे minus 2 भी 6 बार है minus 2 को भी हम 6 बार लिख देंगे 5 को यहाँ से लेंगे minus 2 को यहाँ से लेंगे और हम यहाँ पे 6 यहाँ पे brackets में pair बना देंगे अब हम इनको multiply करके लिखेंगे minus 10 यहाँ पे 6 बार हम minus 10 लिखेंगे और यह आजाएगा minus 10 raised to power 6 5th part minus 2 raised to power 4 into minus 3 raised to power 4 minus 2 को हम 4 बार लिखेंगे minus 3 को भी 4 बार लिखेंगे इनको हम इकटा लिखेंगे pair बना लिखेंगे जब minus 2 को और minus 3 को multiply करेंगे तो यहाँ पे 6 आजाएगा क्योंकि जब minus minus multiply करते हैं तो plus हो जाता है तो यहाँ पे 6 हमारा 4 बार लिखेंगे इसको हम लिखेंगे 6 raised to power 4 next time मैं आपको try this कराऊंगी on page number 257 thank you बच्चो